हाई फ्रेंट माइनेम ऑनिमेस तो फ्रेंट आज हम बात का रहेंगे एक हेल्दी लाइफस्टाइल एक वैड लाइफस्टाइल तो आफ क्या लाइफस्टाइल में जी रहे हो तो आप देखो आफ क्या लाइफस्टाइल में जी रहे हो एंड मेरी को comment में आप क्या lifestyle में जी रहे हो वो मेरी को ज़रूर बताना अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जा कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजे answer साथ बिल्लाइब को ज़रूर प्लिक करो क्योंकि मेरा all video आपको notification आज आज आएगा आज हम जो वेड लाइफस्टाइल और जो लाइफस्टाइल बणों को different करके देखेंगे फिरेंड हेल्डीला इफस्टाइल में आफ healthy food आफको जो खाना है healthy food खाना तो आफ healthy food बहुत है आफ इंटरनेट पर nas spirits करो Google पर साच करो आपको मिल जाएगा healthy food and आपको जो bad lifestyle आपको उसमें है junk food तो बहुत friend है जो junk food लेते हो या अपना body का अंदर तो उस junk food को आप avoid कीजिए and healthy food रखने के लिए आप try कीजिए तो आपको healthy lifestyle में आपको healthy food and bad lifestyle में junk food friend healthy lifestyle में fruit steamer तो आपको जो आप fruit खाते हो और फूरा जो थोड़ा boil करके उसमें थोड़ा सा मसाला दे के आप उस fruit को खाऊ जो कोई vegetable चीज जो कोई and आप bad lifestyle में आप fry जो चीज को आप fry करके खाऊगे उसमें बहुत कालोरी होता है जो हमारी fat को increase करता है तो फ्रेट आप इसमें decide कीजिए आप bad lifestyle में क्या खा रहे हो and healthy lifestyle में आप क्या खा रहे हो फ्रेंट आप healthy lifestyle में जो फ्रेंड है आप healthy lifestyle में क्या करोगे आपको जादा से जादा से बुक पढ़ना है तो आप जितना जादा बुक पढ़ोगे वा जितने आप जो स्टोरी पढ़ोगे आपना जो जो ब्रेंड है और अच्छा सा डेवलब होगा आप जो टाइम वेस्ट कर देते हो वह बहुत ही खराब है तो आप healthy यहां पर जो healthy lifestyle है वह है आपको बुक परना है और बैड लाइफस्टायल आप टीवी देख रहे हो तो आप ही डिसाइट करो आप क्या करते हो दी लाइश्टायल में जी रहे हो तो आपको fitness है आपको कोई morning work वा आपको जो swimming वा आपको running जो कोई आपका जो fitness का जो कोई भी sports, bad, badminton and बहुत sports है आप जिसमें पारो involved हो सकते हो लेकिन आप जो bad lifestyle है वह है आपको bad habit कोई cigarette खाना वा कोई बाहर जाके time waste करना वा फ्रेंड के साथ जो time waste करना तो आप इधर decide कीजिए आप क्या lifestyle जी रहे हो तो फ्रेंड नेक्स्ट जो आपका जो lifestyle है अपना जो hard है उसको आप healthy रेकिए ज्यादा से ज्यादा से cardio workout and अच्छी food लीजिए जिसके कारण हमारा जो hard है वह अच्छी रहेगी and आप जो bad habits है उसमें आप जो unhealthy heart को वह बहुत ही unhealthy खाना खाके हमारा जो hard है उसको आप unhealthy कर देते हो and bad habits में आप unhealthy food खाके हमारा जो hard है उसको आप खराब कर देते हो and बहुत ही आपना जो stamina है ओ थोड़ा-थोड़ा करके कम हो जाता है and हमारा heart थोड़ा-थोड़ा करके जो कमजोर हो जाता है friend आप जो next lifestyle healthy lifestyle में आपको क्या करना है ज्यादा से ज्यादा आपको सोना है आप ज्यादा सोगे तो अपना जो stress to stress increase होगी and हमारा जो body का जो fat loss जो आपको काम है जो overlooking आपना जो skin glow बहुत काज होता है तो friend आप ज्यादा से ज्यादा से sleeve लीजे and unhealthy जो bad habits है आप उसमें आप ज्यादा नई सोगे तो उसको अब bad habits में आ जाता है तो आपको night में seventh hour सोना है आप उससे कम सो रहे हो तो आप को आपका उसको bad habits में आजाता है तो आप schools we set किजिए अब हेली लाइफ्स्टाइल में जीए ओर ना बैठ्स में जीए और आप जाके आप भी ही डिसाइड किज़े इसको फिरो नक porch लाइफ्सिताइलि करों जादा से र्शाधा ट्राविल करऋगे तो हमारा बहुत थी अची जो इमारा मोड अची रहत है हमारा जो brain function ओ भी अच्छी रहता है और आप active हो रहते हो तो बैड habits का जो लाइफ स्टाइल है उसमें क्या होता है आफ जो home पे बैठे रहते हो आप बोरिंग सा लाइव हो जाता है आप ओफिस गये और आपके होम में काम की फिर ओफिस रहे तो वो फुरा बोरिंग हो जाता है तो आप हेल्दी लाइश्टाइल में जो ट्रावेल है उसको एड़ कीजिए एड़ आप क्या लाइश्टाइल जी रहे हो आप आप ही decide कीजि तो वान किलोमीटर का अंदर हमारा जो ओफिस है तो आप पैदली चला जाए तो आप यहां पे हेल्दी लाइफस्टाइल के लिए आपको ओफिस और कोई काम के लिए ज्यादा से ज्यादा साइकलिंग एंड वार्किंग कीजिए और आप आप अनहेल्दी के लिए आप कार को आभोइट कीजिए आप unhealthy lifestyle जी रहे हो तो आफ कार में जा रहे हो तो friend आप decide कीजिए आप क्या lifestyle में जी रहे हो healthy बाँ unhealthy तो friend अच्छी लागी तो like कर देना and friend के साथ ज़रू स्यार कर देना इस message को फूरे फूरे फ्हलना चाहिए क्योंकि आप decide कीजिए आप healthy में जी रहे हो औ healthy में जी रहे हो तो friend अच्छी लागी तो like कर देना and friend के साथ ज़रू स्यार कर देना and जाने के time में subscribe जरूर करना बाई